आप सबको Sagar eye care tips channel पे स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे ग्लास पावर को कैसे रीड करते हैं। चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोगों को इधर एक चश्मे का पावर प्रिस्क्रिप्शन दिख रहा है। अगर आप लोग कभी भी आँख का पावर टेस्ट किए हैं तो आप लोग ज़रूर इस टाइप का प्रिस्क्रिप्शन देखे होंगे। ये जो पोर्शन है इसको हम लोग राइट आई का पोर्शन बोलते हैं और इस पोर्शन को हम लोग लेफ्ट आई का पोर्शन बोलते हैं। राइट आई को हम लोग OD बोल के जानते हैं, लेफ्ट आई को OS बोल के जानते हैं। किसी किसी प्रिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को OD OS लिखा हुआ भी देख सकते हैं। इधर जो है sph, इसका मतलब है Spherical Power. इधर है CYL, इसका मतलब है Cylindrical Power. ये जो Spherical Power और Cylindrical Power दोनों ही प्लस और Minus पावर पे ही प्रिस्क्राइब किया जाता है, ठीक है। Cylindrical Power एक Axis पे होता है, इसलिए इसको हम लोग Astigmatism भी बोलते हैं, ठीक है। अगर Spherical Power Minus पावर पे हो तब उसको हम लोग मायोपिया बोलते हैं, अगर प्लस पावर पे हो तब हम लोग उसको हाइपरमेट्रोपिया बोलते हैं। आप लोग तो समझ ही गए हैं क्या Spherical Power प्लस नंबर पे और Minus नंबर पे दोनों पे ही हो सकता है। तो इसलिए Spherical Power प्लस Minus 0.25 से किसी भी हाई पावर तक हो सकता है, वो प्लस हो या Minus पावर हो। जैसे किसी का पावर Minus फाइव हो सकता है, किसी का प्लस फाइव हो सकता है, किसी का Minus फोर्टीन पावर हो सकता है, किसी को प्लस फोर्टीन पावर भी हो सकता है। आप लोगों को अच्छी तरह समझाने के लिए इधर Spherical Power के नीचे मैं Minus वन पावर लिख कर रखा हूँ। और एक चीज़ Spherical Power में जब एक Spherical Power का ग्लास होता है ना, तब इस टाइप का गोल होता है, उसको हम लोग क्या करते हैं, काट के चश्मा में फिट करते हैं। ये जो जैसे Minus वन इधर पे Spherical Power है, मतलब ये जो गोल लेंस है इस पे पूरा पोर्शन पे ही Minus वन Spherical Power होगा। अगर प्लस होता तो ये प्लस वन Spherical Power रहता। ठीक इसी तरीके से Spherical Power को हम लोग प्रिस्क्रिप्शन पे लिखते हैं। इधर जैसे राइट आँख पे Spherical Power Minus वन है, लेफ्ट आँख पे Minus वन पॉइंट फाइव है, या किसी दूसरा पावर भी हो सकता है। अभी हम लोग जानेंगे Cylindrical Power के बारे में। Cylindrical Power तो पर्टिकुलरली एक Axis पे रहता है। हम लोग का जो लेंस होता है ना, गोल रहता है, उधर 90 और 180 दोनों Axis रहता है। Cylindrical Power 0 से 180 तक किसी भी Axis पे हो सकता है। आप लोगों को समझाने के लिए जैसे इधर हम minus one point five cylindrical power 90 degree axis पे है, मतलब इधर 90 डिग्री Axis पे minus one point five cylindrical power है। लेफ्ट आई में जैसे Minus टू ये वन ट्वेंटी डिग्री Axis पे, मतलब इधर लेंस पे Minus वन ट्वेंटी डिग्री पे Minus two cylindrical power होगा। Cylindrical Power प्लस और माइनस दोनों पे ही हो सकता है। इधर माइनस वन Cylindrical Power भी हो सकता है, plus one, plus one cylindrical power भी हो सकता है। तो ठीक इसी तरीके से Cylindrical Power को हम लोग प्रिस्क्रिप्शन पे लिखते हैं। इधर देखिए लिखा हुआ है DV मतलब DISTANT VISION, मतलब आप कितना Spherical और Cylindrical Power से आप लोग दूर में देख रहे हैं। किसी को सिर्फ Spherical Power लग सकता है, किसी को सिर्फ Cylindrical Power लग सकता है। अगर किसी को Spherical और Cylindrical दोनों पावर ही लगा तब उसको हम लोग बोलते हैं स्पेरो Cylindrical Power. इधर है VA मतलब VISUAL ACUITY, मतलब कितना आप पावर दे के कितना दूर तक आप देख रहे हैं उसको समझाने के लिए हम लोग VA यूज़ करते हैं। आप लोग तो समझ ही गए होंगे कैसे Spherical Power और Cylindrical Power को हम लोग प्रिस्क्रिप्शन पे लिखते हैं। अभी देखिए इधर लिखा हुआ है ऐड, मतलब इसको बोलते हैं एडिशन। अगर किसी का उम्र 40 साल हो या 40 साल के अगल-बगल हो तब क्या होता है, हम लोगों को नज़दीक पे देखने में दिक्कत होता है, न्यूज़पेपर रीड करना, किताब पढ़ना या सुई में धागा डालने में दिक्कत होता है। तब क्या होता है, हम लोगों को नज़दीक के लिए एक पावर प्रिस्क्राइब किया जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं प्रेसबायोपिया। और जो चश्मा हम लोगों को दिया जाता है उसको हम लोग बोलते हैं बाईफोकल चश्मा। और ये जो नज़दीक वाला पावर है ऑलवेज प्लस पावर पे ही होता है और ये पावर हम लोगों का 40 साल से 55 इयर्स तक ये लो, ये पावर चेंज होते रहता है, ठीक है। इस पावर उम्र के हिसाब से ही दिया जाता है, ठीक है। और जैसे इधर हम लोगों का प्रिस्क्रिप्शन पे प्लस जो लिखा हुआ है तो किसी प्रिस्क्रिप्शन के प्लस वन भी हो सकता है, प्लस वन पॉइंट फाइव हो सकता है, टू पॉइंट फाइव ऐसे हो सकता है। तो हम लोग ठीक इसी तरीके से ही ADDITION POWER को प्रिस्क्रिप्शन पे लिखते हैं। एक बात मैं फिर से रिपीट करना चाहूँगा, अगर किसी को दूर में देखने के लिए दिक्कत हो तब Spherical Power और Cylindrical Power प्रिस्क्राइब किया जाता है। किसी को सिर्फ Spherical Power हो सकता है, किसी को सिर्फ Cylindrical Power हो सकता है, या Spherical Cylindrical दोनों पावर ही दूर के लिए हो सकता है। अगर किसी को नज़दीक पे दिक्कत हो तब उसको अगर दूर पे देखने में कुछ भी दिक्कत नहीं हो तब सिर्फ नज़दीक का पावर दिया जाता है। अगर उसका दूर में दिक्कत हो देखने में तब दूर के पावर के साथ नज़दीक या ADDITION POWER ही डाला जाता है, ठीक है। तो आप लोगों को समझ में आ गया किस तरीके से पावर प्रिस्क्रिप्शन लिखा जाता है। मेरा इस वीडियो को अगर हेल्पफुल लगा होगा तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और मेरे इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मेरा वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।